Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं हमारा राजस्थान क्लास 8 चैप्टर नंबर 4 जनसंख्या। तो जनसंख्या का टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सभी के लिए ज़रूरी है। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बोलती आ रही हूँ कि आप लोग यदि कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो RBSE की बुक और इसके साथ ही हमारा राजस्थान जो आपकी चल रही है इस वक्त स्कूल में, बहुत अच्छे से इनको पढ़ लीजिए, हर एक लाइन को रट लीजिए, क्योंकि यहीं से प्रश्न जो है वह आपके एग्जाम में बनता है, ना कि किसी गाइड से। तो देखिए लास्ट जो हम लोगों ने टेस्ट लिया था जिसमें काफ़ी बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो वहाँ मैंने 35 क्वेश्चन का टेस्ट लिया, तो जिसमें सुशीला जिनके 35 में से 30 आए, सुमन के 35 में से 34 मार्क्स आए, उसके बाद कौशल्या के 35 में से 35 मार्क्स आए, वेरी गुड कौशल्या। और क्रेजी गेमर के नाम से इनके भी 35 में से 35 आए थे। बहुत अच्छी बात है कि आप लोग एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करते हो। जो लोग यहाँ 100% देते हैं उनका सिलेक्शन 100% होगा। आशा के 30 में से 30, 30 में 35 में से 30 आए थे, सुमेर के 33 आए हैं, राजकुमारी के 25 आए थे, इंद्रावती के 30 आए थे और श्वेता के आए थे 34। ठीक है, तो जिनके 35 में से 34 हैं, 33 हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन देखिए टॉपिक जो है वो 5-6 टॉपिक ही मैं लेकर चलती हूँ जब भी टेस्ट होता है। तो आप लोग 35 में से 35 या 35 में से 34 मार्क्स ऐसे तो आप लेकर आया करिए, तभी आपकी तैयारी जो है वो बहुत अच्छे से हो पाएगी। तो चलिए आज का चैप्टर जो है स्टार्ट करते हैं। तो कई बच्चे जो है वो ये बोल रहे थे कि मैम जो है 2nd grade का डेमो जो है वो हमें दिखाइए और आपके नोट्स जो है किस तरीके से बनाए गए हैं ये भी हमें दिखाइए। तो इसका भी एक वीडियो जो है वो मैं लेकर आने वाली हूँ। तो चलिए आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर 4 जनसंख्या। प्रत्येक राज्य का उद्देश्य है निरंतर विकास के मार्ग पर अग्रसर रहना। राज्य के विकास के लिए कई कारक उत्तरदायी होते हैं। इन्हीं कारकों में से एक है उस राज्य में रहने वाली जनसंख्या अथवा आबादी। तो बिल्कुल लाइन जो है वो बिल्कुल सही कही गई है कि राज्य का यदि विकास करना है तो कई कारक जो हैं उत्तरदायी रहते हैं, जिनमें से सबसे जो मेन कारक है वह होता है जनसंख्या का। जिस राज्य की सबसे कम जनसंख्या होगी वो राज्य उतना ज़्यादा तरक्की करेगा, जिसकी सर्वाधिक होगी तो वहाँ पर साधन जो है वो कम पड़ जाएंगे, तो इस वजह से वो जो राज्य है वो इतने अच्छे से विकास नहीं कर सकेगा। तो जनसंख्या का बहुत बड़ा रोल होता है विकास में। राज्य की जनसंख्या ही उसके समग्र विकास को संभव बनाती है। लोग अपनी शारीरिक और मानसिक क्षमता के अनुसार प्रकृति में उपलब्ध वस्तुओं से अपने लिए अनेक संसाधनों का निर्माण करते हैं, जो राज्य के को विकास के पथ पर आगे बढ़ाता है।
इस अर्थ में किसी भी क्षेत्र की जनसंख्या सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है, इसलिए हमारे राज्य की जनसंख्या एवं उसके विभिन्न पक्षों के अध्ययन अति आवश्यक है। क्या आप जानते हो कि हमारे राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है, किन क्षेत्रों में अधिक जनसंख्या निवास करती है तथा किन क्षेत्रों में कम करती है? तो किल, किस जिले में साक्षरता दर सर्वाधिक है, किसमें कम है? आइए इस अध्याय में कुछ ऐसे ही प्रश्नों का अध्ययन खोजते हैं। राज्य में रहने वाली आबादी के विविध पक्षों से संबंधित सूचनाओं का संकलन, संग्रहण और गणना, प्रकाशन आदि कार्य भारत सरकार के निर्देशन में जनगणना निदेशालय जयपुर द्वारा प्रति 10 वर्ष में किया जाता है। तो ये जो लाइन है इसका कहने का क्या अर्थ है? इसका अर्थ यही है कि भारत सरकार द्वारा जो जनगणना है वो हर 10 साल में एक बार करवाई जाती है। ठीक है, भारत में सन 1872 से जनगणना का कार्य शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट लाइन है, भारत में सन 1872 से जनगणना का कार्य शुरू किया गया था। तो देखिए जो सेकंड पैराग्राफ है यहीं पर आप लोगों को एक क्वेश्चन ऐसा मिल जाता है जो कि आपके एग्जाम में आ जाए। सन 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या लगभग छह दशमलव पिचासी करोड़ है, छह दशमलव आठ पाँच करोड़ है, जो भारत की कुल जनसंख्या का लगभग पाँच दशमलव सात प्रतिशत है। ठीक है, तो 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या कितनी है? छह दशमलव आठ पाँच करोड़, जो कि भारत की कुल जनसंख्या का लगभग पाँच दशमलव सात परसेंट है। तो जनसंख्या के टॉपिक में तो यहाँ पर बिल्कुल फैक्ट ही उठाकर पूछे जाएँगे कि 2011 की जनगणना के अनुसार जो है भारत की जनसंख्या, राजस्थान की जनसंख्या कितनी है, ठीक है, या कहाँ की जो है जन्म वृद्धि दर अधिक है, कहाँ पर कम है, कहाँ जनसंख्या घनत्व अधिक है, ऐसे क्वेश्चन बस आने वाले हैं। जनसंख्या वृद्धि दर, तो इसका अर्थ क्या होता है, कई बार एग्जाम में अर्थ भी पूछ लिया जाता है। किसी निश्चित अवधि में जनसंख्या में आए बदलाव को जनसंख्या परिवर्तन कहते हैं। जनसंख्या का बढ़ना और घटना दोनों ही जनसंख्या परिवर्तन कहलाता है। किसी स्थान की जनसंख्या एक वर्ष या दशक में पिछले वर्ष या दशक से कम हो जाए तो ऋणात्मक वृद्धि, यदि बढ़ जाए तो धनात्मक वृद्धि। ठीक है, तो ऋणात्मक वृद्धि कब होती है? जब पिछले साल या दशक से इस साल जो है जनसंख्या कम हो जाए, और यदि बढ़ जाए तो धनात्मक वृद्धि।
राजस्थान की जनसंख्या भी लगातार बढ़ रही है। तो जब जनसंख्या हर साल बढ़ रही है, पिछले साल से जो है बढ़ गई है इस साल, तो इसका मतलब क्या है, ये उच्च वृद्धि दर का सूचक है, ठीक है, ये धनात्मक वृद्धि को बता रहा है। राज्य की जनसंख्या में वृद्धि दर सन 2011 में 21.31% पाई गई है। नीचे दिए गए मानचित्र से स्पष्ट है कि बाड़मेर जिले में जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक 32.5% रही है, जबकि गंगानगर जिले में यह दर सबसे कम 10% रही है। उसके बाद देखिए, ये है राजस्थान का मैप। तो मैं आपको बताती रहती हूँ कि राजस्थान का मैप, चाहे आप इतिहास पढ़ो, राजस्थान का भूगोल पढ़ो या आप polity पढ़ो, तो मैप तो आपको आना ही चाहिए। तो यहाँ हमने क्या पढ़ा कि जो श्री गंगानगर है वहाँ पर जनसंख्या वृद्धि दर जो है वो सबसे कम रही है, और वहीं पर जो बाड़मेर है, बाड़मेर जिले में 32.5 जो है जनसंख्या वृद्धि दर रही, ठीक है, बाड़मेर में सर्वाधिक रही है और श्री गंगानगर में सबसे कम रही है। उसके बाद जो बाकी के जिले हैं जिसमें आपको पता होना चाहिए कि आपका जो जिला है उसमें जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही है, तो हनुमानगढ़ में 16.9, चूरू में 20.3, झुंझुनू में 11.7 है, नागौर में 19.2, सीकर में सत्रह दशमलव सत्रह प्रतिशत रही है। तो यहाँ पर जो जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक जो रही है उन दो जिलों के बारे में तो आप ध्यान में रखें। इसी तरीके से सबसे कम जनसंख्या वृद्धि दर जो रही है उनमें दो जिलों के बारे में याद रखना है, ठीक है। तो ये मैप है। उसके बाद है राजस्थान में जिलेवार जनसंख्या वृद्धि दर प्रतिशत में 2011 की गणना के गणना के अनुसार, तो ये हमने देख लिया। आपके जिले का नाम और उसकी जनसंख्या वृद्धि दर बताइए। तो आप अपना जो है जिला और जनसंख्या वृद्धि दर जो है वो कितनी है, तो बिल्कुल वीडियो को पॉज करके जो है वो आपको देखना है और ध्यान में रखना है। तो ये कुछ जीके के ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि आपको आने ही चाहिए। कोई अगर छोटा बालक ही आपसे पूछ ले कि जहां हम रहते हैं तो उसकी 2011 की जनगणना के अनुसार जो है जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो पॉइंट है वह है जनसंख्या घनत्व। तो क्या होता है जनसंख्या घनत्व? जनसंख्या घनत्व एक मापक है जो किसी स्थान की जनसंख्या और उसके क्षेत्रफल में संबंध बताता है। अर्थात एक स्थान के क्षेत्रफल पर निवास करने वाले लोगों की संख्या, ठीक है। तो एक जो स्थान है उसमें कितने लोग जो है वो निवास कर रहे हैं, तो ये कौन बताता है? ये जनसंख्या घनत्व जो है बताता है।
राजस्थान में जनसंख्या का घनत्व 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। प्रति वर्ग किलोमीटर कितने व्यक्ति? 200 व्यक्ति। इसका तात्पर्य यह है कि राजस्थान में प्रति वर्ग किलोमीटर पर औसतन 200 जो है व्यक्ति निवास करते हैं। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है वो जयपुर जिले का है, पाँच सौ पचानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो जहाँ पर राजस्थान का देखिए 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर जो है इसका जनसंख्या घनत्व है और जयपुर का सर्वाधिक है, वहीं सबसे कम जो है यहाँ पर क्षेत्रफल अधिक है और लोग कम निवास कर रहे हैं, जैसलमेर में 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग वहाँ पर कितने लोग निवास कर रहे हैं यह बताता है जनसंख्या घनत्व को। राजस्थान में जनसंख्या का वितरण क्या है? असमान है, यानी कि हर जगह जो है असमानता दिखाई देती है। कहीं क्षेत्रफल ज्यादा है तो वहाँ पर इतनी जनसंख्या निवास नहीं कर रही है और कहीं का क्षेत्रफल कम है तो वहाँ पर ज्यादा जनसंख्या निवास कर रही है। क्योंकि हमें पता है, हमने इसका जो है भौगोलिक स्वरूप जो है वो पहले जाना था जब हमने सिक्स क्लास को पढ़ा था कि राजस्थान का जो आधा भाग है अरावली के पश्चिम में यदि हम देखें तो वहाँ पर कम जनसंख्या निवास करती है, क्योंकि वहाँ पर सुख सुविधाएँ जो है कम है और इंसान जो है, मनुष्य जो है वहीं पर निवास करता है जहाँ पर उसे जल की सुविधा हो और बाकी जो है सुख सुविधाएँ साधन जो है उपलब्ध हो सके। तो इसीलिए जनसंख्या का वितरण जो है असमान है राजस्थान में। पश्चिमी राजस्थान में कम तो उत्तर पूर्वी राजस्थान में जनसंख्या अधिक है। राज्य की कुल जनसंख्या का लगभग 10% भाग केवल जयपुर जिले में रहता है, तो वहीं जैसलमेर में राज्य की 1% से भी कम जनसंख्या निवास करती है। तो कारण जो है वही बिल्कुल सिंपल है, यही कारण कि मैंने आपको बताया कि जैसलमेर साइड में आपको क्या मिलेंगे, रेत के टीले मिलेंगे, धोरे मिलेंगे, तो और बहुत भयंकर गर्मी जो है मई जून में वहाँ पड़ती है, तो वहाँ पर जनसंख्या जो है बहुत कम निवास करती है। जबकि जयपुर जैसे शहर में जनसंख्या जो है ज्यादा निवास करती है, सुख सुविधाएँ यहाँ पर ज्यादा हैं, साधन ज्यादा हैं। पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में राज्य के लगभग 61% भूभाग पर लगभग 40% जनसंख्या निवास करती है। तो यहाँ क्षेत्रफल तो अधिक है, उसकी तुलना में जनसंख्या कम निवास कर रही है पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में। यहाँ राज्य जनसंख्या घनत्व सबसे कम 130 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है।
जयपुर, अलवर, भरतपुर, दौसा, धौलपुर, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, भीलवाड़ा आदि राज्य के पूर्वी समतल मैदानी क्षेत्र में, तो यहाँ पर जो है नदियाँ हैं, तो यहाँ का क्षेत्र कैसा है, मैदानी। तो इस वजह से यहाँ पर राज्य के केवल 20% भूभाग पर लगभग 33% जनसंख्या निवास करती है। तो पश्चिमी भाग से पूर्वी भाग में बिल्कुल अपोजिट है, यहाँ पर क्षेत्रफल कम है, जनसंख्या ज्यादा निवास कर रही है। वहीं पश्चिमी भाग में क्षेत्रफल अधिक है, कम जनसंख्या निवास कर रही है। तो यहाँ पूर्वी भाग में जनसंख्या घनत्व 332 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जो राज्य में सर्वाधिक है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है ये पूरा ही पैराग्राफ। अरावली के पर्वतीय भाग तथा दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश में राजस्थान का मध्यम जनघनत्व पाया जाता है। पश्चिमी राजस्थान में कठिन भौगोलिक परिस्थितियाँ और आधारभूत सुविधाओं की कमी के कारण जनसंख्या कम है। तो मैंने आपको ये चीज अभी समझाई थी कि क्यों कम है जनसंख्या। फिर भी यह ध्यान देने की बात है कि विश्व में थार मरुस्थल जनसंख्या की दृष्टि से सबसे सघन प्रदेश है। मैदानी भाग में कृषि के अनुकूल परिस्थितियों जैसे समतल मैदान, पानी की उपलब्धता, देश की राजधानी दिल्ली से समीपता, उद्योग, वाणिज्य, परिवहन की आधारभूत सुविधाओं के कारण विकास अधिक होने से जनसंख्या भी अधिक निवास करती है। तो कहाँ की बात हो रही है ये? ये मैदानी भाग की बा, बात हो रही है। क्यों यहाँ पर जो है समतल मैदान है, पानी है, नदियाँ हैं, चंबल जो है नदी जो है पूर्वी भाग से ही होकर बहती है, और जो दिल्ली राजधानी है देश की तो वो नजदीक है यहाँ पूर्वी जो भाग है उसके। उद्योग, वाणिज्य, परिवहन ये सभी सुख सुविधाएँ मिल जाती हैं, तो जनसंख्या तो वहाँ निवास करेगी ही। अब देखिए मैप में बताया गया है कि जनसंख्या घनत्व के बारे में कि यहाँ पर देखिए जैसलमेर में सबसे कम 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, और वहीं पर सर्वाधिक जो है ये जो पूर्वी भाग है तो इसमें इस साइड जो है वो आपको जनसंख्या जो है अधिक मिलेगी। ठीक है, जनसंख्या घनत्व जो है अधिक मिलेगा, कम क्षेत्र और फिर भी जनसंख्या अधिक। चलिए नेक्स्ट देखिए, आओ अभ्यास करें। तो यहाँ पर वही आपके जिले का नाम, उसकी जनसंख्या घनत्व बताइए। आपके जिले की जनसंख्या एवं जनसंख्या घनत्व की तुलना राजस्थान की कुल जनसंख्या एवं जनसंख्या घनत्व ज्ञात कीजिए।
नेक्स्ट टॉपिक है लिंगानुपात। प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को लिंगानुपात कहा जाता है। एक हजार पुरुषों के पीछे कितनी महिलाएं हैं तो उसे क्या कहा जाता है? लिंगानुपात, ठीक है। और लिंगानुपात से हमें समाज में महिलाओं की स्थिति का पता चलता है कि पुरुषों के मुकाबले कितनी महिलाएं हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में लिंगानुपात 928 है, यानी हजार पुरुष ऑब्लिक 928 महिलाएं, ठीक है। पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या क्या है? कम है। जबकि छोटे बच्चों की यदि बात करें, 6 वर्ष से कम आयु के बच्चों की, तो वहां पर लिंगानुपात केवल 888 है। तो यहाँ तो और भी ज्यादा बुरी कंडीशन है कि यहाँ पर जो लड़का है वे अधिक है और लड़कियों की संख्या कम है। क्यों कम है? क्योंकि अभी भी जो पुरानी परंपरा चली आ रही है, जो है लड़का जो है वही होना चाहिए, लड़की नहीं होनी चाहिए। तो पश्चिमी राजस्थान में यहाँ जो है स्थिति इतनी विकट है कि लड़कियां जो है पैदा होती हैं तो उन्हें पैदा होते ही मार दिया जाता है, तो इस वजह से यहाँ पर कम है। राजस्थान में सर्वाधिक लिंगानुपात डूंगरपुर जिले में है, नौ सौ चौरानवे महिलाएं प्रति हजार पुरुष। और सबसे जो कम है वह धौलपुर जिले में है, 846 महिलाएं प्रति हजार पुरुष, ठीक है। तो आज जो है वीडियो यहीं पर स्टॉप करती हूँ मैं, क्योंकि गले में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। नेक्स्ट वीडियो हम यहाँ से आगे पढ़ने वाले हैं। तो आज का चैप्टर जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.